किसी भी लोक सेवा आयोग की मुख्य परीक्षा में आप बैठने वाले हैं, सामान्य अध्ययन की बात हो या निबंध की बात हो, इस वीडियो में कुछ ऐसी बातें बताने जा रहा हूँ जो आपके लिए मुझे विश्वास है बहुत ज़्यादा उपयोगी होने वाली है। वीडियो अंत तक जरूर सुनिएगा, आपके लिए बहुत यूजफुल होगा। दोस्तों, आपने देखा होगा अखबार में इंटरव्यू आता है किसी बड़े नेता का, बड़े ब्यूरोक्रेट्स का या किसी अधिकारी का। उससे जब पूछा जाता है तो किसी भी समस्या पे कि ये मामला ज्ञात हुआ है, तो वो कहता है मुझे अभी भी पता चला है और मैं देखता हूं क्या मैटर है, है ना। तो समझ गए होंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ? उसका मतलब हुआ उन्होंने बहुत शॉर्ट के अंदर टू द पॉइंट बात कह दी। उसने कहा मेरे संज्ञान में अभी अभी आया है, मैं देखता हूं। कोई भी समस्या आए उसका जवाब, उनका जवाब यही होता है, इंटरव्यू में यही बात कहते हैं। मोटा मोटी आपने देखी होगी ये की बात। अब आप कहोगे साहब मुख्य परीक्षा से निबंध से इसका क्या वास्ता है? बिल्कुल वास्ता है दोस्तों। मेरा ये मानना है कि मुख्य परीक्षा के अंदर आजकल जो सवाल पूछे जा रहे हैं ना, वो समाधान या दृष्टि या आपका विजन क्या है, इससे संबंधित जो सवाल है वो पूछे जाते हैं। और उनका जो समाधान है ना वो एक फ्रेमवर्क के अंदर ही होता है। जैसे मैं एक छोटा सा टॉपिक बात करता हूं कि भारतीय लोकतंत्र की बात करते हैं ना, तो भारतीय लोकतंत्र से आपसे पूछे कि भारतीय लोकतंत्र क्या है, है ना, क्या उसकी चुनौतियां हैं, है ना, भारतीय लोकतंत्र की उपलब्धियां क्या है, है ना। तो जब आप भारतीय लोकतंत्र की उपलब्धियां तैयार कर लेंगे ना, आप किसी भी विषय पर उत्तर लिखने के अंदर सक्षम हो जाएंगे। जैसे आपको उदाहरण देके बताता हूं कि भारतीय लोकतंत्र है ना, अब ये आपको पचास शब्द में पूछ सकते हैं, आपको सौ शब्द में पूछ सकते हैं एग्जाम के नेचर के हिसाब से, आपको निबंध में पूछ सकते हैं, आपको इंटरव्यू में पूछ सकते हैं। तो इस एक टॉपिक पे आपकी दृष्टि कैसी होनी चाहिए? देखो, दृष्टि ये होनी चाहिए, सबसे पहले तो आप ये कहो कि साहब लोकतंत्र क्या है। तो आपको लोकतंत्र, भारत की अगर बात करें तो भारत के अंदर लोकतंत्र एक सिर्फ राजनीतिक पद्धति नहीं है, ये आपका फ्रेमिंग होनी चाहिए, एक जीवन पद्धति, एक दर्शन है जो जनता की भागीदारी की बात करता है, जो ये कहता है कि शासन की जो सत्ता है, हमारे संविधान की प्रस्तावना भी यही कहती है कि सत्ता का जो अंतिम स्रोत है वो कौन है? वो जनता है, और यही लोकतंत्र है। ठीक है। फिर आप बताओ कि साहब लोकतंत्र जो है ना, इतने सालों के अंदर हमने लोकतंत्र ग्रहण क्यों किया? पहले ये बताओ कि इन कारणों से हमने लोकतंत्र ग्रहण किया, हमारे संविधान निर्माताओं ने लोक संसदीय लोकतंत्र की बात कही। फिर आप बताओ कि संसदीय लोकतंत्र के इतने सालों के अंदर कुछ सवाल उठने लगे, है ना, लोकतंत्र की चुनौतियां। ये अगर है, अब मुद्दे पे आता हूं वापस कि अगर आपसे पचास शब्द में पूछ ले कि भारतीय लोकतंत्र की चुनौतियां क्या है, ठीक है, तो आप कहो कि विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र कुछ समस्याओं से जूझ रहा। आप ऐसा नहीं एक झटके के अंदर के कि समस्याओं का अंबार है, आप उत्तर अच्छा भी लिखते हो, लेकिन एक लाइन आपने लिख दी कि भारतीय लोकतंत्र समस्याओं से घिरा हुआ है, तो एक हल्का सा लग जाएगा कि आपकी सोच थोड़ी सी नेगेटिव है। आप कहो कि विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र कुछ समस्याओं से या निम्नलिखित समस्याओं से, है ना, गिरा हुआ है। तो समस्या क्या है भारत में? देखो, लोकतंत्र में संप्रदायवाद की बात है, जातिवाद है, क्षेत्रवाद है, सामाजिक और आर्थिक विषमता है, क्षेत्रवाद के साथ गरीबी है, बेकारी है, अशिक्षा है, राजनीति के अंदर अपराधीकरण है, बढ़ती हुई जनसंख्या है, है ना, और जो संसाधन है, है ना, चाहे पैसों की बात हो किसी और की बात हो, उनके अंदर मोनोपोली है, कुछ लोगों के पास में केंद्रीकृत है, है ना। तो ये एक छोटी सी दृष्टि होगी। पचास शब्द में अगर पूछे तो आपके पास में ये समस्या हो गई, ठीक। अब यही समस्या अगर सौ शब्द में पूछ ले, ऐसे में पूछ ले, तो ऐसे के अंदर आप इन्हीं समस्याओं को ज्यादा फोकस कर देना, संप्रदायवाद को बढ़ा देना, जातिवाद को बढ़ा देना, उदाहरणों से थोड़ी थोड़ी चीज को सिद्ध कर देना। तो दृष्टि होनी चाहिए। अब दृष्टि वापस मुद्दे पे आता हूं, कैसे होनी चाहिए? सबसे पहले लोकतंत्र है क्या, आप ये बताओ, ठीक। फिर आप बताओ लोकतंत्र किन समस्याओं से जूझ रहा, तो आप ये कहो साहब ये लोकतंत्र जो है ये समस्या है, इन समस्याओं से जूझना है, लेकिन इनको अंत नहीं मानना इन समस्याओं को। ये कहना है कि साहब हमारा जो लोकतंत्र है कोई ज्यादा पुराना नहीं है, हमारा लोकतंत्र सात दशक पुराना है मुश्किल से, ठीक है ना। तो हमने बहुत पाया है, खोया तो कम है, हमने पाया बहुत ज्यादा है। और एक चूंकि हम विकासशील देश से फाइव ट्रिलियन अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ रहे हैं, तो इस बात का प्रमाण है कि हमारे देश ने बहुत कुछ पाया है। आसपास में जब सारी दुनिया के लोकतंत्र संकट में रहे, उस समय हमारा लोकतंत्र निर्बाध रूप से चलता रहा। तो लोकतंत्र में कमी नहीं है, इतना बड़ा देश है, इतना बड़ा देश है, है ना, इतने, इतनी जनसंख्या है हमारी, इतने लोग हैं, इतनी हमारी विभिन्नता है, सांस्कृतिक, आर्थिक, राजनीतिक, हमारे देश के अंतर्गत विविधताओं का जो भरा देश है, तो उसमें निश्चित रूप से छोटी मोटी समस्याएं होगी, इस बात पे जोर देना है। फिर आपको बताना है कि हमने पाया भी बहुत है, हमारा लोकतंत्र सबसे बड़ा बड़ा लोकतंत्र है, सबसे परिपक्व लोकतंत्र है। आज हम विश्व गुरु की ओर बढ़ रहे हैं, फाइव ट्रिलियन की ओर हमारी अर्थव्यवस्था है, हम कृषि के अंदर यहाँ है, हम उद्योग के अंदर यहाँ है, हमारी गरीबी का जो रेशियो आज़ादी के समय में ये था, आज यहाँ हो गया। आज़ादी के समय पीएसयू मुश्किल इतने पीएसयू थे, आज पीएसयू इतने बढ़ करके हो गए। आज हम स्पेस के अंदर कहाँ जा रहे हैं, आज हम महिला सशक्तिकरण की ओर बढ़ रहे हैं, हमारी सामाजिक रूढ़ियाँ खत्म होने के होने को है। आज मनरेगा और लोक कल्याणकारी योजनाएं चलाई जा रही है जिससे कि गरीब वर्ग का बहुत विकास हो रहा है। तो पॉजिटिव सोच के साथ में बात कहूँ कि देखने का एक नजरिया, एक चश्मा है, है ना। और कौन कौन देश है जो समस्या का सामना नहीं करता? विकसित देश है, उनकी समस्या नहीं है कि उनकी समस्याएं अलग है, हमारी समस्याएं अलग है, और हमारी जो गति है वो बहुत ही है। निश्चित रूप से कुछ बाधाएं हैं, लेकिन बढ़ती साक्षरता, जनता की बढ़ती जागरूकता, शिक्षा का प्रचार और प्रसार, स्वयंसेवी संस्थाओं की भूमिका, मीडिया की भूमिका, निष्पक्ष न्यायपालिका की भूमिका, शांतिपूर्ण तरीके से होते लोकतंत्र और मतदान, मतदान के अंदर जनता की बढ़ती भागीदारी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का प्रयोग, सिटीजन चार्टरशिप, सोशल ऑडिटिंग, लोक सेवा गारंटी अधिनियम, गुड गवर्नेंस की बात है, शासन के अंदर हर जगह ट्रांसपेरेंसी बढ़ रही है, पारदर्शिता की ओर बढ़ रहे हैं हम, है ना। और भारत का जो युवा है उस युवा के अंदर बहुत ज़्यादा एनर्जी है, है ना। तो आप इस तरीके से विजन रखो दोस्तों, ठीक। ये बात चाहे मुख्य परीक्षा की हो चाहे साक्षात्कार की हो दोस्तों, जब आप हो व्यक्तिगत विचार चाहे आपके कुछ भी हो, है ना, मैं तो कहता हूँ व्यक्तिगत विचार भी नेगेटिव मत रखो। आपके जो विचार है ना वो कैसे होने चाहिए, भारत सरकार में विश्वास, भारत सरकार की नीतियों में विश्वास, न्यायपालिका के अंदर विश्वास, और एक बैलेंस अप्रोच रखो कि प्रॉब्लम कहाँ नहीं है, प्रॉब्लम सब जगह है, प्रॉब्लम होगी तभी उसका समाधान होगा। तो भारतीय लोकतंत्र ऐसी कुछ समस्याओं से घिरा हुआ है, लेकिन जब देश की जनता जागरूक हो तो उस देश को चिंतित करने की जरूरत नहीं है। इस तरीके से आप अपने बात का समापन कर सकते हो। मुख्य परीक्षा में 50 शब्द में पूछे तो 50 शब्द में लिख दो, 100 में पूछे तो 100 में लिख दो, 200 में पूछे तो 200 में लिख दो, और इसी विषय को निबंध का रूप देना हो तो निबंध के अंदर कह दो, और साक्षात्कार के अंदर पूछे कि देश की प्रॉब्लम क्या है, लोकतंत्र की प्रॉब्लम क्या है, ये बता दो, लेकिन साथ में समाधान भी होना चाहिए, है ना। नकारात्मक जो दृष्टि है वो नहीं होनी चाहिए। निश्चित रूप से समस्या है, समस्या के साथ में समाधान भी है। तो जिस तरीके से ऐसे लोकतंत्र की बात की, तो इसी तरीके से प्रत्येक जो टॉपिक है उसको आप अच्छे तरीके से तैयार कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।